हलो दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ ऐसे अमेजिंग रेंडम फैट्स जो शायद आप नहीं जानते होंगी सवधियारब के प्रिंस अलवहीद बिन तलाल ने एक 48 मिलियन डॉलर यानी की लगबग 340 करोड रुपए की मोसेडिस गाड़ी खरीदी है जो की पूरी तरह से हीरो से ड़की हुई गाड़ी है प्रिंस के इस गाड़ी को लोग देख तो सकते हैं लेकिन अगर कोई इस गाड़ी को छूना चाहता है तो उसे 1000 डॉलर यानी की लगबग 72,000 रुपए देने पड़ते है फेरिको लेंबॉर्गिनी जो की ट्रेक्टर बनाने का काम करते थे उन्होंने एक फेरारी कार खरीदी हुई थी और एक बार उस फेरारी का क्लच तूट गया जब फेरिको लेंबॉर्गिनी उसे ठीक कराने के लिए फेरारी के शोरूम में लेके गए तब फेरारी वालों ने उसको ठीक करने से मना किया क्योंकि उनका कहना था कि फेरिको लेंबॉर्गिनी एक ट्रैक्टर बनाने वाले है और उन्हें कार के बारे में कुछ भी मालूम नहीं इसलिए वो क्लच तूड गया उस इंसिडेंट के बाद फेरी को लेंबॉर्गिनी ने तै किया कि वो भी अपनी खुद की एक कार कंपनी बनाएंगे और फिर कुछ इस तरह से लेंबॉर्गिनी स्पोर्ट्स कार का जन्म हुआ जो की काफी हद तक पेरारी जैसे ही गंटा है यह टॉप स्पीर गाड़ी की इंजन की वज़े से नहीं बलकि गाड़ी के टायर की वज़े से लिमिटेड है अगर इससे जादा स्पीड पर गाड़ी को चलाया जाए तो गाड़ी के टायर ब्लास्ट हो सकते है इस वज़े से गाड़ी का टॉप स्पीड बलकि गाड़ी की वज़े से हुए damage का भुखतन गाड़ी बनाने वाली company को देना पड़ता है क्योंकि उन्होंने ही ऐसी गाड़ी बनाई है आप तो जानते ही है कि bullet fruit glass बंदू की गोली को रोकने के लिए और गोली glass से आर पार ना हो इसके लिए होती है लेकिन ये glass असल में सिर्फ एक साइड से ही bullet fruit होती है क्योंकि अगर कोई गाड़ी के बाहर से गोली चलाता है तो ये glass उस गोली को गाड़ी के अंदर आने से रोकती है लेकिन अगर गाड़ी के अंदर बैटा हुआ आदमी इसी glass से गोली चलाता है तो ये गोली गाड़ी के बाहर जा सकती है अगर बुगाटी वेरान को उसके टॉप स्पीड पर चलाया जाए तो उसका पूरा फ्योल टैंक सिर्फ बारा मिनिट में खत्व हो जाता है जो की लगबग 26 गैलन यानि की 990 लिटर का है अगर आप वल्व कंपणी की कार Oversus Delivery Program के तहत खरीते हो तो कंपणी आपको स्विडन जाने के लिए दो फ्री टिकेट्स देती है साथ ही दो हफ्तों का फ्री इंशोरंस भी देती है जिसके बाद आप पूरा यूरोप घुम सकते हैं और फिर आपकी ट्रिप खत्म होने के बाद कंपणी आपकी कार को आपके घर तक फ्री ट्रांसपोर्ट भी कराती है नॉर्वे में अगर कोई इलेक्ट्रिक कार खरीता है तो उसको फ्री पब्लिक पार्किंग और फ्री फेरी ट्रिप्स मिलती है साथ ही उस गाड़ी का मालिग अपनी कार बस की लेन से भी चला सकता है जो कि बाकी गाड़ीयों को नहीं है तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसे लगी ये हमें कमेंट करके बताए साथ ही वीडियो को लाइक करे दोस्तों के साथ शेयर करे और हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करे जैहिन वंद्यमात्र